नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग SK Jha sir जी के बुक का Speed and velocity यानी कि गति और वेग का ऑल क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, गति और वेग का ऑल क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों आप कोई भी एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हों, उस एग्जाम्स में आपको इस वीडियो से सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी निर्दिष्ट दिशा में किसी वस्तु की गति को क्या कहा जाता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि किसी निर्दिष्ट दिशा में किसी वस्तु की गति को क्या कहा जाता है। तो वेग कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? वेग कहा जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2 नंबर कह रहा है कि किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है। किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है जब वेग का मान और दिशा दोनों नियत हो। किसी पिंड का वेग समरूप कब कहा जाता है? जब वेग का मान और दिशा दोनों नियत हो। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 3 नंबर कह रहा है कि चाल, दूरी और समय का सही संबंध डैश है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि चाल, दूरी और समय का सही संबंध किससे है। तो S बराबर D बाटा T से है, यानी कि स्पीड बराबर डिस्टेंस बाटा टाइम से है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर कह रहा है कि तत्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं। तत्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं जब वस्तु में शून्य त्वरण हो। कब बराबर होते हैं दोस्तों? जब वस्तु में शून्य त्वरण हो। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर कह रहा है कि किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है। किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है जब पिंड का वेग समरूप है। कब पाया जाता है दोस्तों? जब पिंड का वेग समरूप है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर कह रहा है कि मुक्ता अवस्था में गिरते हुए एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होती है। मुक्ता अवस्था में गिरते हुए एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होती है, तो गिरने के समय का वर्ग के किसके समानुपाती होती है दोस्तों? तो गिरने के समय का वर्ग के समानुपाती होती है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहा है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 8 नंबर कह रहा है कि एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति डैश गति का एक उदाहरण है। तो असमान गति का एक उदाहरण है। किस गति का एक उदाहरण है दोस्तों? तो असमान गति का। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 9 नंबर कह रहा है कि यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो क्या होगा? तो वस्तु नियत वेग से चल रही है। मैं क्वेश्चन को यह फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो वस्तु नियत वेग से चल रही है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 10 नंबर कह रहा है कि नीचे दिए गए वेग समय ग्राफ का कौन सा भाग शून्य त्वरण को प्रदर्शित करता है? तो बीसी वाला भाग जो है वो शून्य त्वरण को प्रदर्शित करता है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर कह रहा है, मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं हो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर कह रहा है कि गति का दूसरा समीकरण डैश और समय के बीच संबंध देता है। 4 ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि गति का दूसरा समीकरण जो है वो किसके और समय के बीच संबंध देता है। तो स्थिति और समय के बीच संबंध देता है। किसके किसके बीच संबंध देता है? तो स्थिति और समय के बीच। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर कह रहा है कि निम्न में से कौन सी मात्रा चाल के साथ इसकी गति निर्दिष्ट करती है। निम्न में से कौन सी मात्रा चाल के साथ इसकी गति निर्दिष्ट करती है? तो वेग करती है। कौन करती है दोस्तों? वेग। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको आप वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी।
दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 13 नंबर कह रहा है कि एक निश्चित दिशा में बढ़ रही वस्तु की गति को वैज्ञानिक शब्दावली में किस पद के रूप में जाना जाता है? तो वेग के पद के रूप में जाना जाता है। किस पद के रूप में जाना जाता है दोस्तों? तो वेग के पद के रूप में। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि एक निश्चित दिशा में बढ़ रही वस्तु की गति को वैज्ञानिक शब्दावली में किस पद के रूप में जाना जाता है? तो वेग के पद के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर कह रहा है कि वेग में परिवर्तन बटा लगने वाला समय बराबर होता है। वेग में परिवर्तन बटा लगने वाला समय बराबर होता है तो त्वरण के बराबर होता है। किसके बराबर होता है दोस्तों? त्वरण के। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर कह रहा है कि एक समान तल वाली सीधी सड़क पर नियत त्वरण पर दौड़ने वाली कार के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो कार का वेग निरंतर बदल रहा है, यही कथन जो है वो सत्य है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि एक समान तल वाली सीधी सड़क पर नियत त्वरण पर दौड़ने वाली कार के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो कार का वेग निरंतर बदल रहा है, यही कथन जो है वो सत्य है। तो ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर कह रहा है कि जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रही हो तो इसका त्वरण क्या होगा? तो इसका त्वरण जो है वो शून्य होगा। क्या होगा दोस्तों? इसका त्वरण जो है वो शून्य होगा। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर कह रहा है कि डैश का उपयोग एक वस्तु की समग्र गति का वर्णन करने और किसी दिए गए समय पर इसकी प्रारंभिक स्थिति के संदर्भ में अंतिम स्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो दूरी और विस्थापन का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? दूरी और विस्थापन का। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर कह रहा है कि वेग और समय का गुणनफल प्रदान करता है। वेग और समय का गुणनफल प्रदान करता है तो विस्थापन को प्रदान करता है। किसको प्रदान करता है दोस्तों? विस्थापन को। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर कह रहा है कि यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन कितना होगा? तो वस्तु का विस्थापन भी शून्य होगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन भी कितना होगा? तो शून्य ही होगा। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर कह रहा है कि एक वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है, यह 100 मीटर की ऊंचाई तक जाती है और फिर फेंकने वाले के पास वापस आ जाती है, तो इसमें क्या होगा? तो इसमें वस्तु का वास्तविक विस्थापन शून्य होगा। तो इसमें क्या होगा दोस्तों? वस्तु का वास्तविक विस्थापन जो है वो शून्य होगा या शून्य है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर कह रहा है कि विस्थापन की परिवर्तन के दर को डैश कहा जाता है। विस्थापन की परिवर्तन के दर को क्या कहा जाता है? तो वेग कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको 22 नंबर कह रहा है कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो इसे डैश में कहा जाता है। तो इसे असमान गति में कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो इसे डैश में कहा जाता है। तो इसे असमान गति में कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर कह रहा है कि जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष समय के साथ वस्तु की स्थिति लगातार बदलती जा रही है तो कहा जाता है कि वह गतिशील है। क्या कहा जाता है दोस्तों? तो कहा जाता है कि वह गतिशील है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर कह रहा है कि किसी वस्तु का त्वरण इसके डैश में प्रति इकाई समय में हुआ परिवर्तन है। तो इसके वेग में प्रति इकाई समय में हुआ परिवर्तन है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी एक वेक्टर मात्रा है। तो वेग जो है वो एक वेक्टर मात्रा है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर कह रहा है कि फ्रेम के संदर्भ में जो समय का फंक्शन है, एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर क्या है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे वेग कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? वेग। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर कह रहा है कि समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को कहा जाता है। समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को क्या कहा जाता है? तो उसे वेग समय ग्राफ कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? वेग समय ग्राफ। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर कह रहा है कि शून्य त्वरण का अर्थ डैश है। शून्य त्वरण का अर्थ क्या है दोस्तों? तो वस्तु का वेग स्थिर होता है। शून्य त्वरण का अर्थ है कि वस्तु का वेग स्थिर होता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर कह रहा है कि धनात्मक त्वरण का अर्थ डैश है। धनात्मक त्वरण का अर्थ क्या है? तो धनात्मक त्वरण का अर्थ है कि वस्तु का वेग बढ़ जाता है। धनात्मक त्वरण का अर्थ क्या है? धनात्मक त्वरण का अर्थ है कि वस्तु का वेग बढ़ जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर कह रहा है कि गति का द्वितीय समीकरण है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि गति का द्वितीय समीकरण क्या है। तो गति का द्वितीय समीकरण जो है s बराबर ut plus half a t square है। क्या है दोस्तों? S बराबर ut plus half a t square. Option D जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर कह रहा है कि शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु में डैश होता है। शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु में क्या होता है? तो समान त्वरण होता है। क्या होता है दोस्तों? समान त्वरण होता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 33 नंबर कह रहा है कि डैश वह भौतिक राशि है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि डैश वह भौतिक राशि है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो दूरी वह भौतिक राशि है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती है। कौन नहीं हो सकती है दोस्तों? दूरी। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 34 नंबर कह रहा है कि कोई पिंड वेग v के साथ ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर रूप से फेंका जाता है। यह ऊंचाई h तक पहुंचने के बाद पृथ्वी की ओर लौट आता है। पिंड द्वारा तय की गई दूरी तथा विस्थापन का अनुपात क्या है? पिंड द्वारा तय की गई दूरी तथा विस्थापन का अनुपात क्या है दोस्तों? तो अनंत है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 35 नंबर कह रहा है कि किसी पिंड का वेग समय का ग्राफ सरल रेखा में आता है तथा मूल बिंदु से गुजरते हुए एक्स अक्ष को छूता है। पिंड गतिशील है, पिंड गतिशील है तो बदलते हुए त्वरण से, पिंड गतिशील है तो बदलते हुए त्वरण से गतिशील है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 36 नंबर कह रहा है कि किसी वाहन की गति माप यंत्र बताता है उसकी डैश को। किसी वाहन की गति माप यंत्र बताता है उसकी तत्क्षणिक चाल को बताता है। किसको बताता है दोस्तों? उसकी तत्क्षणिक चाल को। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 37 नंबर कह रहा है कि एक समान त्वरण पर गति के समीकरण में कौन सा समीकरण सही है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि एक समान त्वरण पर गति के समीकरण में कौन सा समीकरण सही है। तो v बराबर u plus at वाला समीकरण जो है वो सही है। कौन समीकरण सही है दोस्तों? V बराबर u plus at वाला समीकरण। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 38 नंबर कह रहा है कि एक पिंड u वेग से ऊर्ध्वाधर रूप से एक फर्श से टकराता है तथा उसकी गति उछलता है, गति में परिवर्तन होगा। गति में कितना परिवर्तन होगा? तो -2u का परिवर्तन होगा। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि एक पिंड u वेग से ऊर्ध्वाधर रूप से एक फर्श से टकराता है तथा उसी गति से उछलता है, गति में परिवर्तन होगा। तो गति में -2u का परिवर्तन होगा। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 39 नंबर कह रहा है कि किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है। किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है जब वेग का मान और दिशा दोनों नियत हो। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन पीछे में भी करा चुका हूँ, यह क्वेश्चन रिपीट है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन 40 नंबर कह रहा है कि एक समान वृत्तीय गति में डैश होती हैं। एक समान वृत्तीय गति में क्या होती हैं? तो चाल अचर और वेग चर रहते हैं। एक समान वृत्तीय गति में चाल अचर और वेग चर रहते हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट। ओके दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर कह रहा है कि वेग भी से चलती हुई कार का ड्राइवर ए दूरी पर अचानक सामने एक चौड़ी दीवार देखता है तो उसे निम्नलिखित करना चाहिए। तो उसे क्या करना चाहिए? तो उसे तेज़ी से ब्रेक लगाने चाहिए और उसे तेज़ी से मोड़ लेना चाहिए, यानी कि ए और बी दोनों करना चाहिए। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 42 नंबर कह रहा है कि किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है। किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है जब पिंड का त्वरण समरूप है। कब पाया जाता है दोस्तों? जब पिंड का त्वरण समरूप है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 43 नंबर कह रहा है कि मुक्ता अवस्था में गिरते हुए एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होती है। तो गिरने के समय के वर्ग का किसके समानुपाती होती है दोस्तों? तो गिरने के समय के वर्ग का समानुपाती होती है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मैं यह क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं हो। ओके दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 44 नंबर कह रहा है कि मोटर गाड़ियां ए एंड बी के दूरी समय ग्राफ से पता चलता है। क्या पता चलता है? तो पता चलता है कि पूरी दूरी तक ए की अपेक्षा बी जो है अधिक वेग से चली है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 45 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित ग्राफ क्या प्रदर्शित करता है। एक ग्राफ जो है वो क्या प्रदर्शित करता है? तो एक समान त्वरण प्रदर्शित करता है। एक ग्राफ जो है वो एक समान त्वरण प्रदर्शित करता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर कह रहा है कि शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं की डैश होती हैं। शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं की डैश होती हैं तो समान त्वरण होती हैं। क्या होती हैं दोस्तों? समान त्वरण होती हैं। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ 57 नहीं, यहाँ 47 होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर कह रहा है कि एक वस्तु असमान वेग तथा समान त्वरण से गतिमान है, तब उस पर क्या होगा? तो वेग समय ग्राफ रेखीय होगा। तो क्या होगा दोस्तों? तो वेग समय ग्राफ रेखीय होगा। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर कह रहा है कि एक वस्तु असमान वेग तथा समान त्वरण से गतिमान है, तब वेग समय ग्राफ जो है वो रेखीय होगा। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 नंबर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 नंबर कह रहा है कि पिंड का त्वरण प्रदर्शित करता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि पिंड का त्वरण क्या प्रदर्शित करता है। तो d² S बटा dt² को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 49 नंबर कह रहा है कि एक कण एक समान वेग से गतिमान है, कण की गति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसकी त्वरण शून्य है, यही कथन जो है वो सत्य है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 50 नंबर कह रहा है कि एक समान वेग से चलती किसी वस्तु का त्वरण डैश होगा। एक समान वेग से चलती किसी वस्तु का त्वरण क्या होगा? तो शून्य होगा। क्या होगा दोस्तों? शून्य होगा। ऑप्शन बी डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 नंबर कह रहा है कि मंदता का अर्थ डैश त्वरण है। मंदता का अर्थ कौन सा त्वरण है दोस्तों? तो ऋणात्मक त्वरण है। मंदता का अर्थ जो है वो ऋणात्मक त्वरण है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 52 नंबर कह रहा है कि किसी वस्तु का वेग व्यतीत हुए समय के समानुपाती होता है तो वस्तु का डैश होगा। तो वस्तु का क्या होगा दोस्तों? एक समान त्वरण होगा। तो वस्तु का एक समान त्वरण होगा। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वस्तु का वेग व्यतीत हुए समय के समानुपाती होता है तो वस्तु का डैश होगा। तो वस्तु का एक समान त्वरण होगा। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 53 नंबर कह रहा है कि डैश एक वस्तु की प्रति इकाई समय में वेग में परिवर्तन की माप है। डैश एक वस्तु की प्रति इकाई समय में वेग में परिवर्तन की माप है, तो त्वरण है। कौन है दोस्तों? त्वरण है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 54 नंबर कह रहा है कि एक साइकिल स्थिर त्वरण से चलायमान है तो पीछे के पहिए पर घर्षण बल है। पीछे के पहिए पर घर्षण बल है तो पश्च दिशा में है। किस दिशा में है दोस्तों? पश्च दिशा में। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 55 नंबर कह रहा है कि यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो गति होती है। गति किस दिशा में होती है? तो एक समान होती है। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो गति होती है एक समान, तो गति एक समान होती है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 56 नंबर कह रहा है कि समान त्रिज्या की एक लोहे की गेंद एवं एक लकड़ी के गेंद को निर्वात में h ऊंचाई से गिराया जाता है तो दोनों को पृथ्वी तक पहुंचने में लगा समय होगा, तो बिल्कुल समान समय लगेगा। दोनों को पृथ्वी तक पहुंचने में लगा समय होगा तो बिल्कुल समान होगा। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 57 नंबर कह रहा है कि एक समान त्वरित गति के लिए वेग समय ग्राफ होता है। एक समान त्वरित गति के लिए वेग समय ग्राफ होता है तो सरल रेखा होता है। कैसा होता है दोस्तों? सरल रेखा। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन था, मैं टोटल क्वेश्चन करा दिया। मैं उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा।